आज मैंने हस्बैंड को बोल दिया था कि मैं खाना नहीं बनाऊंगी, आप मुझे कहीं बाहर लेकर चलें। तो हम आए थे सीपी में, जहां पर है ये राजस्थानी थीम पर बना हुआ रानी सा। बहुत बार सुना था मैंने इसके लिए, लेकिन मैं हमें पहली बार आई हूँ। और यहाँ पर ये हमें बता रहे थे कि यहाँ पर तीस दिनों का अलग अलग मेन्यू रहता है, कुछ चीज़ें कॉमन रहती हैं। और यहाँ पर है थाली का कॉन्सेप्ट। यहाँ राजस्थानी और थोड़ा सा गुजराती टेस्ट रहता है उस थाली के अंदर। तो यहाँ पर हम अंदर आए थे, ये अंदर का एम्बियंस है। और यहाँ सबसे पहले हमारे हैंड वॉश कराए गए, जो हल्का गुनगुने पानी के साथ कराए गए थे, जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और यहाँ सर्व हो रही है हमारी थाली, जिसमें है सैलेड, ग्रीन चटनी, इमली की खट्टी मीठी चटनी और साथ में लहसुन की चटनी। और इसके बाद हमें सर्व की गई दाल बाटी चूरमा, जो राजस्थान की स्पेशल है। और इसके ऊपर डाला गया था ढेर सारा देसी घी और मिला था साथ में चूरमा। और यहाँ पर आया था ढोकला। ये गुजराती ढोकले से मुझे डिफरेंट लगा क्योंकि ये खट्टा मीठा बिल्कुल नहीं था और थोड़ा ड्राई ड्राई था। और सर्व हुई थी साथ में एक वेजिटेबल टिक्की। और फाइनली आ गया था आम रस, जो जेठालाल जी के मुंह से मैंने बहुत बार सुना था लेकिन कभी खाया नहीं था। लेकिन ये सच में इतना ज़्यादा टेस्टी था कि मैंने तो चार बाटी पी लिया था। और उसके साथ हमें मिला था शीरा मीठे में, और थी एक सब्जी जिसका नाम मुझे नहीं पता, साथ में थी आलू की सब्जी और था पनीर की सब्जी, राजस्थानी कढ़ी, साथ में था रायता, प्याज। और यहाँ पे सर्व हो रहे हैं दो अचार, जिसमें आम का और मिर्च का। साथ में आई थी एक दाल और साथ में थी गुजराती कढ़ी जो वाइट कलर की थी। रोटी तीन तरह की थी, एक फुलामा फुल्का, साथ में बाजरो रोटलो और साथ में मिस्सी रोटी थी। और साथ में मिली थी हमें छाछ। मेरे हस्बैंड को तो इतनी ज़्यादा पसंद आई कि उन्होंने तीन ग्लास पी लिए थे। तो ये था हमारा आज का रानी सा में राजस्थानी और गुजराती डिनर। और ये था मुखवास के लिए। ये पूरा कॉन्सेप्ट मुझे ऑल ओवर बहुत ज़्यादा पसंद आया, लेकिन यहाँ आने के लिए बिल्कुल खाली पेट आइएगा क्योंकि यहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं खाने के लिए। और आपको अगर ये minivlog पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। And thank you so much guys for watching my videos. God bless you all.